हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों, मैं हूं अरविंद यादव। बच्चों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बच्चे बहुत अच्छे होंगे। और जैसा कि कल एक वीडियो में मैंने बताया था पीएटी के बारे में, तो आज उसका सिलेबस मैं लेके आया हूँ। पीएटी का सिलेबस 2022 का। बहुत सारे बच्चे पूछ भी रहे थे और जो ट्वेल्थ में हैं उनको अब जानकारी भी नहीं होगी कि सिलेबस में क्या-क्या होता है, किस प्रकार के आपके क्वेश्चन बनते हैं और कहाँ-कहाँ से टॉपिक आपके बनते हैं। तो एक चीज़ मैंने थोड़ी सी बता दी थी आपको कि अगर आप ट्वेल्थ Agriculture से कर रहे हैं तो उसका जो सिलेबस रहता है वो आ, जिसमें मैंने आपको बताया था फसल उत्पादन से 50 क्वेश्चन रहते हैं, 50 क्वेश्चन आपके पशुपालन से और 100 क्वेश्चन आपके एलिमेंट ऑफ साइंस से रहते हैं। अब उनमें भी कौन-कौन से टॉपिक्स होते हैं थोड़ा सा मैंने क्लियर किया था कल कि इलेवेंथ प्लस ट्वेल्थ दोनों अगर किसी बच्चे ने बहुत बेहतर तरीके से पढ़े तो उन्हें कहीं कोचिंग करने की आवश्यकता नहीं होती। मतलब इलेवन प्लस ट्वेल्थ बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना चाहिए। जो बच्चे आ, नहीं पढ़ते हैं तो उनको दिक्कत आती है। अब ये सिलेबस बहुत सारे बच्चे पढ़ेंगे, अभी देखेंगे तो जिन्होंने इलेवेंथ नहीं पढ़ा है उनको कुछ चीज़ें ऐसी लगेंगी अभी कि सर ये कहाँ से आ गई, क्योंकि इलेवेंथ में भी आपके पता होना चाहिए आपके कितने टॉपिक होते हैं। जिस प्रकार ट्वेल्थ में तीनों में बीस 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 चैप्टर होते हैं, उसी पर इलेवेंथ में भी बीस बीस चैप्टर होते हैं तीनों सब्जेक्ट में। तो वो टॉपिक भी इसमें आपके सभी सिलेबस पर रहने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा सिलेबस, उससे पहले एक चीज़ क्लियर कर देता हूं बच्चों, MPPAT की तैयारी आप स्टार्ट कर दीजिए। समय आपके पास जितना भी मिल रहा है आपको 2 महीने 3 महीने तक, 3 महीने तो समथिंग मिलेगा ही आपको, क्योंकि ये सेशन जो है कोरोना के काल से लास्ट वाला सेशन अब लेट हो गया था और अभी तक उसकी काउंसलिंग जो है अभी चल रही है। सोचिए आप कितना लेट सेशन हुआ है। तो आगे आपके लगभग 3 महीने आपको मिलेंगे। क्रैश कोर्स जो होता है ना उसकी तैयारी कीजिए। अब मैं सिलेबस इसलिए लेकर आया हूँ बच्चों जिससे आपको ये पता चल सके। बहुत सारे बच्चे सेल्फ स्टडी भी करेंगे, बहुत सारे कोचिंग में जाएंगे तो उनको जो कोचिंग्स वाले होते हैं लूटे नहीं, उनको पढ़ाए नहीं, कोई टॉपिक्स छोड़े नहीं। तो इसलिए मैं ये चीज़ लेकर आया हूँ क्योंकि आपके पास यदि सिलेबस होगा तो आप कह सकते हो कि सर ये टॉपिक अभी रह गया है, ये टॉपिक हो चुका है। ये सब चीज़ें आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो क्या-क्या पढ़ना है आपको देखिए पूरा सिलेबस आप लोग, फसल उत्पादन, एनिमल हस्बेंड्री और एलिमेंट ऑफ साइंस का, ठीक है ना। चलिए शुरू कर लेते हैं पूरे सिलेबस की। देखिए सबसे पहले मैं फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र यानी क्रॉप प्रोडक्शन हॉर्टिकल्चर का पूरा सिलेबस आपको बताने वाला। और हाँ, इंग्लिश मीडियम के भी कुछ छात्र होंगे, अगर उनको समझ में नहीं आए तो इंग्लिश मीडियम की पीडीएफ वो मुझसे ले सकते हैं, है ना। और हिंदी मीडियम की भी यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो वो भी आप लोग प्राप्त कर सकते हैं मुझसे पर्सनली, ठीक है ना। चलिए, पर्सनली प्राप्त करने के लिए अब क्या करना पड़ेगा आपको, भाई फ़ोन करोगे या आप लोग व्हाट्सएप पे आओगे तभी बताऊंगा। चलिए, अभी तो मैंने ये हिंदी का पीडीएफ आपको कहीं भी मिलेगा, पूरा गूगल आप छान मारना, कहीं भी आपको हिंदी का पीडीएफ पूरी तरीके से नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये मैंने खुद बनाया है। इसको देखिए आप लोग पूरा, मैंने खुद लिखा है हाथों से क्या सिलेबस है। सबसे पहला टॉपिक है कृषि ए और फसल उत्पादन का परिचय, इंट्रोडक्शन है पूरा, और उसकी गतिविधियां जो भी हैं। राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में फसल उत्पादन का पूरा इंपॉर्टेंस है, खेती की विभिन्न ब्रांचें हैं, शाखाएं हैं और उनका इंपॉर्टेंस है, ठीक है ना। ये पहला टॉपिक है फसल उत्पादन का। दूसरा टॉपिक है मिट्टी और मिट्टी की उर्वरता, फर्टिलिटी है ना। अब मिट्टी उर्वरता जो है आपको पता है इलेवंथ में है ये सब चीज़। इसके बाद मिट-, उसमें आपके इसका जो टॉपिक है दूसरे के, जैसे मिट्टी और उसके संगठक के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। मिट्टी, मृदा बनावट और संरचना के भौतिक गुण, छिद्र स्थान, इस सारी विशिष्ट गुरुत्व, प्लास्टिसिटी, सामंजस्य, मिट्टी का टेम्परेचर, मध्य प्रदेश में मिट्टी का वर्गीकरण। अभी इलेवंथ में आप सोच रहे हो सर ट्वेल्थ में तो यही था ही नहीं, बिल्कुल नहीं था। इलेवंथ जिसने पढ़ा उसको मालूम होगा। और उनकी विशेषताओं का गठन, ये सब चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे दूसरे टॉपिक में। सॉइल इरोजन यानी मृदा क्षरण, उन अपने उसके प्रकार, उनके कारण, नियंत्रण, मृदा संरक्षण के उपाय, पूरा मृदा क्षरण का पूरा टॉपिक रहता है। मिट्टी के एसिडिटी, अम्लता, क्षारीयता, उनकी पुनः प्राप्ति, मिट्टी का पीएच, ये सभी टॉपिक आपके सेकंड में रहेंगे। इसके बाद मैं थर्ड की बात करता हूं बच्चों। थर्ड टॉपिक आपका है जुताई, जिसको हम टिलेज के नाम से जानते हैं। जुताई के उद्देश्य क्या हैं, जुताई का संचालन आ, और समतल करना, हैरोइंग, इंटरकल्चरेशन, जुताई के उपकरण जैसे देसी हल है, आ, ये खराब हल नहीं, हैरो है, कल्टीवेटर है, थ्रेसर है, नोबर है, सीड ड्रिल है, ट्रैक्टर, ये सभी टॉपिक आपके जुताई संबंधित, ये टॉपिक से ही पूरे क्वेश्चन आपके बनते हैं। इसके बाद खाद उर्वरक है, ये हमने ट्वेल्थ में ही पढ़ा है। पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक तत्व तो आपको मालूम ही है। जैविक खाद है, एफ बाई एम गोबर की खाद, कंपोस्ट, हरी खाद, डिफरेंट नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, ये सभी आपके क्या हैं, फर्टिलाइज़र और खाद हैं। इसके बाद पांचवा टॉपिक है फसलों का उत्पादन। देखिए फसलों का उत्पादन आपने देखो इलेवंथ में भी और ट्वेल्थ में भी है। आ, मौसम और आर्थिक वर्गीकरण के अनुसार फसलों का वर्गीकरण है, जैसे खरीफ की फसलों की खेती, जैसे ज्वार है, मक्का है, मूंगफली है, कपास, धान, सोयाबीन, अरहर, उड़द और मूंग, ये सिलेबस में है अपने में। और रबी वाली फसलें कौन कौन सी हैं, गेहूं है, अलसी है, सरसों है, गन्ना है, चना है, है ना। अब इनमें भी आपकी क्या कौन कौन से टॉपिक अपन को पढ़ना है, जैसे भूमि की तैयारी, बुवाई का कार्य, बीज दर, खाद उर्वरक, सिंचाई, इंटरकल्चर और निराई, उन्नत किस्में, उपज, कीट एवं रोग, उनका कंट्रोल। तो ये सब चीज़ें आपकी फसलों से, और आपने कुछ फसलें ट्वेल्थ में पढ़ी होंगी और जिन्होंने इलेवंथ भी पढ़ा है तो उन्होंने ये भी और बाकी फसलें जो दे रखी हैं वो भी पढ़ी होंगी, है ना, ये सब चीज़ें। इसके बाद सिंचाई में देख लीजिए आप लोग। फिर नेक्स्ट आपका टॉपिक है छठवां, सिंचाई, भूमि जल निकास। ये देखो जल, हमने जल निकास पढ़ा है लेकिन सिंचाई नहीं पढ़ी हमने, सिंचाई क्योंकि इलेवंथ में है इसलिए, है ना, तो वही चीज़ है, इलेवंथ में जिन्होंने पढ़ा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है उसको, उसको पूरा सिलेबस समझ में आएगा। सिंचाई, जल निकास, सिंचाई और जल निकास के स्रोत, सिंचाई और जल निकास की विधियाँ, फसलों को पानी की आवश्यकताएं, पानी की ड्यूटी और निर्वहन, सामान जल, डीजल और बिजली के कुछ पंप, ये आपके, ये आपके थोड़ा सा संबंधित हैं, है ना। तो ये सब चीज़ें आपकी क्या फसल उत्पादन के छह टॉपिक हो गए। आगे नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे, देखिए सातवां टॉपिक।
सातवां टॉपिक है आपका खरपतवार और खरपतवार नियंत्रण, ये आपने पढ़ा। फसल योजना आठवां है, सिद्धांतों का महत्व है, फसल योजना का ही महत्व, सिद्धांत उसके और महत्व वही सब चीज़ है। आ, फसल चक्र है बच्चों, आ, और उसके सिद्धांत मिश्रित और इंटरक्रॉपिंग है, सूखी खेती है, सहकारी खेती है, ये सभी आपके टॉपिक हैं। नब्बे में आपके देखो सर्वेक्षण जो हमने ओटी पढ़े आपने सर्वेक्षण के, हाँ अभी ट्वेल्थ में ही थे, जंजीरों के साथ प्राथमिक सर्वेक्षण, ऑप्टिकल स्क्वायर, ये सभी टॉपिक मतलब पूरा डिटेल में मैंने पूरा दे रखा है, जिससे बच्चों को दिक्कत ही नहीं है कि पढ़ना क्या है क्या नहीं पढ़ना है, वो सब चीज़ें मैंने बता दी। उपयोग किए जाने वाले उपकरण जैसे क्रॉस स्टॉप है, offset, rod, dumpy level, field book, recording, ये सब चीज़ें आपकी सर्वेक्षण संबंधित है। पूरा सर्वेक्षण का टॉपिक है ये, आपने बीसवां चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको जानकारी होगी, और मैंने पढ़ाया भी था ट्वेल्थ में ही, है ना, उसके ओटी आ रहे थे तीन, है बताया था ना आपको, जानकारी होगी। इसके बाद देखिए आगे और हॉर्टिकल्चर से संबंधित है मुझे लगता है, हाँ बिल्कुल, उसका परिचय पूरा इंट्रोडक्शन हॉर्टिकल्चर का, बागबानी महत्व और कार्य क्षेत्र उसका, पोमोलॉजी यानी फल उत्पादन, स्थान, लेआउट किस प्रकार से तैयार करते हैं, रोपण प्रणाली है, प्रशिक्षण, छटाई, अंतर फसल विराम, ठंड, धूप, सुरक्षा, फलों बागों की देखभाल कार्यकलाप, पूरा आपका हॉर्टिकल्चर का एक इंट्रोडक्शन होगा इसमें, ये सब चीज़ें हमको पढ़नी होंगी। इसके बाद सब्जी उत्पादन देखिए, सब्जियों में किचन गार्डन होता है, ग्रेडिंग नहीं, किचन गार्डनिंग गार्डन होना चाहिए। मूली, गाजर, कौन कौन सी फसलें पढ़ेंगे देखिए, प्याज, बैगन, मिर्च, टमाटर, आलू। फलों की खेती में देखिए क्या क्या पढ़ते हैं हम फलों में, वानस्पतिक प्रवर्धन, बडिंग, इनार्चिंग, गूटी, कटिंग, ग्राफ्टिंग, लेयरिंग, ये सब था ट्वेल्थ में, पता होगा आपको, जानकारी होगी, है ना। पपीता, केला, अंगूर, आम, अमरूद, खट्टे फलों की खेती अब की बार सिलेबस से हटा दी थी ट्वेल्थ में, लेकिन पीएटी में तो पढ़ना पड़ेगा भैया, है ना, ये सब चीज़ें। सजावटी बागबानी देख लीजिए, सर्दी और गर्मी के मौसम के सामान, खेती बाड़, सजावटी फूल वाले पौधे, पेड़, झाड़ियाँ, हेजें, आम सजावटी और फूल वाले पौधे जैसे गुलाब है, और ये गुलाब मुलाब सब आपको ट्वेल्थ इलेवेंथ में या कल पढ़ी हो तो, है ना। कहना है गुल गुलदाउदी है, लोन, लोन तो अपने ट्वेल्थ में ही थी। और चौदहवा टॉपिक फल सब्जी परिरक्षण हमने पढ़ा है ट्वेल्थ में ही है, कैनिंग, है ना, तकनीक, इसके बाद प्लास्टिक पेपर जैसे उपयुक्त कंटेनरों का सरल केनिंग, बोटलिंग, वही सब चीज़ें हैं, देख सकते हैं आप लोग। फलों और सब्जियों की धुलाई, ब्लांचिंग, छीलना, डिब्बाबंदी, तो ये देखिए आप लोग, आप एक चीज़ अब यहाँ पर अगर आप लोग देख रहे हैं तो आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी कि चीज़ें वही हैं। इलेवेंथ जिनने पढ़ा है उनको पूरा समझ में आ रहा होगा, ट्वेल्थ जिनने पढ़ा है उन्हें आधा समझ में आ रहा होगा, वो सोच रहे होंगे कि सर कुछ चीज़ें अलग मिल रही हैं, वो क्योंकि इलेवेंथ की है इसलिए उनको ऐसा लग रहा होगा, ठीक है ना। देखिए और क्या है, फलों और सब्जियों का संरक्षण, सब्जियों के संरक्षण के सामान्य सिद्धांत, तरीके, गर्मी द्वारा प्रसंस्करण एंड वो पूरा चैप्टर है। किण्वन, निर्जलीकरण, पैकिंग, जेली, लाइम, स्क्वैश, टमाटर की तैयारी, सॉस। और ये देखो ग्रामीण वित्तीय चैप्टर हटा दिया गया था आपकी बार, ट्वेल्थ में भी नहीं पढ़ा हुआ इसको, तो आपकी ट्वेल्थ में ही है ये चैप्टर, आपकी हटा दिया था आपकी बार सिलेबस ये।
तो किसानों के लिए किसान की वित्त की ज़रूरत, ऋण का स्रोत, ग्रामीण सहकारी ऋण और विपणन समितियाँ, ये सब चीज़ें आपकी रहती हैं। ठीक है, तो आपने एक चीज़ देखी, ये पूरा फसल उत्पादन का मैंने आपको बता दिया, ये आपका फसल उत्पादन का पूरा सिलेबस था। अब बात करेंगे एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री पचास नंबर क्वेश्चन आते हैं, पचास क्वेश्चन आते हैं, तो उसका भी आप लोग देख लीजिए। देखिए आप लोग एनिमल पशुपालन का पूरा, पशुपालन में देखिए पूरा, सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन पूरा पशुपालन का, जिसमें भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुधन का क्या महत्व है, गाय और भैंस के शरीर के अंग, इलेवन का टॉपिक है। इसके बाद महत्वपूर्ण सिस्टम्स, विवरण, श्वसन, पाचन, प्रजनन, दूध का स्राव, ये सब इलेवेंथ के टॉपिक हैं, ट्वेल्थ में ये थे ही नहीं। इलेवेंथ एग्रीकल्चर जिसने पढ़ा, तभी तो कहता हूँ कि पीएटी के लिए इलेवन ट्वेल्थ ढंग से पढ़ना चाहिए बिल्कुल। अब आगे हम नस्लों की बात करते हैं, गाय की नस्लें, भैंस की, बकरी की और भेड़ की। अब बकरी की ये सिलेबस में थी या ट्वेल्थ में हमने पढ़ ली, गाय भैंस की नस्लें ये इलेवेंथ में तो वहाँ पढ़ेंगे, है ना, भेड़ की। चलिए ये नस्लों के बारे में पूरा डिटेल्स। इसके बाद तीसरा टॉपिक है मवेशियों की देखभाल और उनका मैनेजमेंट, पशु स्वच्छता, बैल, दुधारू गाय भैंस जो भी हैं, मवेशी के लिए आवास, शेड मतलब पशुशाला, गर्भवती गाय भैंस, दुधारू जो भी गाय भैंस हैं, काम करने वाले बैल, बैल पालन के लिए विशेष ध्यान। चौथा टॉपिक है मवेशियों का प्रजनन, प्रजनन का टॉपिक पूरा इलेवेंथ का टॉपिक है। Breeding, line breeding, cross breeding, Mendel के ब्रीडिंग के नियम, उदाहरण के साथ मवेशियों का कृत्रिम गर्भाधान, इलेवेंथ के टॉपिक हैं पूरे बेटे। इसके बाद डेयरी फार्म में आ जाइए आप लोग। डेयरी फार्मिंग के बारे में सामान्य विचार, गांव शहर में एक व्यवसाय के रूप में भूमि, श्रम, पूंजी, आवश्यकता की स्थिति, प्रबंधन तकनीक। इसके बाद दुग्ध उत्पादन है, ये भी इलेवेंथ का टॉपिक है पूरा। दूध करने की विभिन्न विधियाँ, स्वच्छ दूध उत्पादन के सिद्धांत, दूध की गुणवत्ता, मात्रा प्रभावित करने वाले कारक ये हैं। इसके बाद दूध की स्ट्रक्चर देख लीजिए, संरचना में क्या क्या है, दूध की परिभाषा है, दूध के घटक हैं, दूध की संरचना और संरचना प्रभावित करने वाले कारक हैं, भौतिक गुण दूध के, टेम्परेचर, क्वथनांक, पीएच, घनत्व, लैक्टोमीटर, विशिष्ट गुरुत्व का उपयोग, फैट परीक्षण के गड़बड़ जो मेथड है वो आप देख सकते हैं, टॉपिक वही सभी हैं। इसके बाद फीड और फीडिंग देख लीजिए, मतलब पशुओं का भोजन, दारू पशु खिलाने के सिद्धांत, चारा, चारा उनके पोषक तत्व, ये तो ट्वेल्थ का ही है। खरीफ, रबी चारा, घास, साइलेज, सिलेज लिखा, साइलेज, साइलेज, घास और स्लोपिट्स बनाने वाले चारे का संरक्षण, संतुलित करना गाय भैंसों बैलों, बकरियों और भेड़ों, ये सब का राशन, पूरा ये, ये पूरा टॉपिक जो है ट्वेल्थ का टॉपिक आपने पढ़ा, पहला और दूसरा टॉपिक था ना वो वाला, उसी में से है पूरा टोटल, है ना। चलिए और नेक्स्ट टॉपिक देख लीजिए, मवेशियों के सी, सींग पर छल्ले, देख सकते हैं मवेशियों के सींग पर जो छल्ले हैं वो अपने ट्वेल्थ में ही पढ़ा है। दांतों का विकास, ये सब उम्र का निर्धारण जो होता है ना, ये हमने पढ़ा है, ट्वेल्थ में ही था पूरा। डेयरी उपकरण, उपकरणों का निर्माण, उनकी सफाई, क्रीम सेपरेटर ट्वेल्थ में है। क्या ऐसे भावों का काम करना, मक्खन, मथन, मक्खन का मतलब मक्खन कार्य करता थे, क्या क्या, ये थोड़ा सा गड़बड़ हुआ। दूध उत्पाद देखिए, पनीर ट्वेल्थ में था, क्रीम, रबड़ी, दही, बटर, ये सभी ट्वेल्थ के टॉपिक हैं। दूध पाउडर उनकी संरचना, जिन्हें ट्वेल्थ पढ़ रखा है तो उनको दिक्कत कम आएगी, और नंबर देखिए ना माना आपके बहुत अच्छे आएंगे, आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। पशु के सामान्य रोग में देखिए, बीमार पशु के लक्षण, विभिन्न रोगों के लक्षण, रेंडर पेस्ट, पशु प्लेग रोग था, फुट एंड माउथ डिजीज यानी खुरपका मुंहपका, ब्लैक क्वार्टर, हीमोरेजिक सेप्टिसीमिया यानी गलघोंटू, एंथ्रैक्स, पायरोप्लाज्म डिसीज, उनकी रोकथाम, कंट्रोल, सब चीज़ें हैं। कुक्कुट पालन देख लीजिए, मुर्गियों का अपने में ही था ट्वेल्थ में, उनका पूरा परिचय यानी इंट्रोडक्शन, कुक्कुट पालन का दायरा, सीमा, अंडे, मांस, कुक्कुट की महत्वपूर्ण नस्लें, मतलब ये उनकी मुर्गियों की नस्लें, अंडे सेने और इंक्यूबेटर का उपयोग, ठीक है ना, पोल्ट्री पक्षियों के लिए आवास, ration, poultry shed, layout, model set पूरा, पोल्ट्री पक्षी चिकन, ग्रोवर लिवर्स, ब्रॉयलर का राशन। इसके बाद कुक्कुट रोग हैं जिसमें मैंने ये सब चीज़ें पढ़ाई हैं आपको ट्वेल्थ में ही है भैया। ट्वेल्थ भी अगर ढंग से पढ़ा है तो भी आप सौ नंबर तो यूँ ही ले आ सकते हो। कुक्कुट रोग का नियंत्रण, विस्लरी वाइट डायरिया पढ़ाया कि नहीं ये रोग मैंने ओटी में बताया। रानीखेत बीमारी, कॉक्सीडियोसिस, मुर्गी चेचक, हैजा, तो एंडोपैरासाइट्स, ये बहुत सारे आपके क्या हैं, ये पूरा आपका पशुपालन का सिलेबस था, आपने देखा। यदि इसकी पीडीएफ चाहते हो तो आप व्हाट्सएप पे आइए, वहाँ पर हम बात करते हैं किस प्रकार से आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है ना, जिसको चाहिए वो ले सकता है। चलिए अब देखते हैं हम एलिमेंट ऑफ साइंस का पूरा सिलेबस। देखिए इसमें चार चीज़ें रहती हैं, आपको पता होगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और बायो एलिमेंट ऑफ साइंस में। सबसे पहले फिजिक्स है, तो फिजिक्स के फिजिक्स के टॉपिक देख लीजिए आप लोग, है ना। फिजिक्स में देखिए आर्किमिडीज का सिद्धांत है, का घनत्व है, सापेक्ष घनत्व, डी डायमीटर निर्धारण, वायुमंडलीय दबाव, फोर्टिस बैरोमीटर, मौसम की स्थिति, मैनोमीटर, ये सब इलेवेंथ के टॉपिक हैं। आप सोच रहे होंगे सर हमने तो पढ़े ही नहीं, भैया इलेवेंथ के टॉपिक हैं इसलिए आपने नहीं पढ़े। देखो पंप, बल, vacuum pump, simple suction pump, ये सभी आपके इलेवेंथ टॉपिक हैं, इलेवेंथ में पढ़े हैं, सबको मैंने पढ़ा है, उनको मालूम भी होगा। इलेवेंथ मैंने ऑफलाइन पढ़ा है बच्चों को, जो मेरे से ऑफलाइन पढ़े उनको सब जानकारी होगी, और जो नहीं पढ़े उनका क्या कर सकते हैं। चलिए घर्षण, इलेवेंथ का टॉपिक, घर्षण के नियम, घर्षण का कोण, घर्षण का गुणांक, उसका निर्धारण, घर्षण के फायदे नुकसान सब है। मशीन, मशीन साधारण मशीन जैसे प्लास, लीवर, पुली, सरल पहिया, उनका निर्माण, काम करने वाले यांत्रिक लाभ, मशीन की वेग, अनुपात क्षमता। अच्छा, मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा आपको बच्चे, अगर एग्रीकल्चर में आपको आगे बढ़ना है ना तो इलेवन ट्वेल्थ दोनों पढ़ा करें आप लोग। कभी भी ये ना सोचें कि ट्वेल्थ पढ़ लें, बहुत सारे बच्चे दोनों साल ट्वेल्थ पढ़ते हैं, उनकी स्थिति है वो सोचते हैं परसेंट बना लेंगे अच्छी नाइन्टी, नाइन्टी फाइव, नाइन्टी नाइन तक और वैसा आगे फिर करें। भैया परसेंट आप बना लोगे अच्छी बात है, परसेंट बनाना भी चाहिए, लेकिन इलेवेंथ आप पढ़ा करें क्योंकि बेस आपका तैयार होता है इलेवेंथ से। आप पीएटी की अगर तैयारी करोगे इलेवेंथ और ट्वेल्थ पढ़ने के बाद तो आपको बहुत ईजी लगेगा, और ट्वेल्थ के बाद सिर्फ ट्वेल्थ अकेला पढ़ा, इलेवेंथ देखा ही नहीं उठा के किताबें, तो आपको ऐसा महसूस होगा अरे ये कहाँ से टॉपिक आ गया, समझ में कुछ पल्ले कम पड़े, तो ये समस्याएं आती है। तो इसलिए मैं तो जो आपके छोटे भाई बहन Agriculture में आए तो सबसे पहले उनको यही सलाह दें आप लोग कि भैया एग्रीकल्चर ले रहा है, अगर आगे बढ़ना है आपको तो आप जो है ना इलेवेंथ ज़रूर पढ़िएगा, है ना, इलेवेंथ से परहेज नहीं करना है। अगर आगे आपको P A T I C R भी जाना है या आपको सी जी पी ए टी, देखो यही syllabus same C G P A T का है, बिल्कुल सेम टू सेम यही सिलेबस आपका जेट का है, यही सिलेबस आपका यू पी कैटेट का है, पूरा सिलेबस आपका सेम टू सेम रहता है। कहीं भी आप कंपटीशन बी एस सी ए जी करते हो किसी भी स्टेट से, तो है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए गुरुत्वाकर्षण, जी और जी के बीच संबंध, स्मॉल जी और कैपिटल जी दोनों, सरल हार्मोनिक गुरुत्वाकर्षण का सरल पेंडुलम का नियम, सभी आपके ये टॉपिक जो है ना इलेवेंथ क्लास के हैं, इलेवेंथ एग्रीकल्चर मतलब। इसके बाद ऊष्मा, ये देखो ये तो ट्वेल्थ का ही है, विशिष्ट ऊष्मा, तापीय क्षमता, अब इसमें से ओटी पढ़े हैं हमने, ऊष्मा बराबर पानी ठोस तरल, विशिष्ट ऊष्मा का निर्धारण, गुप्त ऊष्मा, बर्फ, भाप, गुप्त ऊष्मा का निर्धारण, ऊष्मा चालन, संवहन, विकिरण, चालकता, अच्छा बुरा कंडक्टर, कूलिंग, न्यूटन का नियम, ये सभी आपके ट्वेल्थ के टॉपिक हैं। अपन ने ओटी पढ़े हैं तो जानकारी थोड़ी सी है सही, ऐसी बात नहीं ओटी पढ़े हैं तो जानकारी तुम्हें होगी भी। इसके बाद प्रकाश, ये आपकी बार तो था नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रकाश, प्रकाश का प्रसार, छाया, ग्रहण, कैमरा, प्रिज्म, परावर्तन, प्रकाश का फैलाव, स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रोमीटर, प्रकाश यंत्र में देखिए मानव नेत्र, इसके दोष, फोटो कैमरा, सरल और योग्य सूक्ष्मदर्शी, ये पूरे आपके प्रकाश के टॉपिक हैं। आपकी बार सिलेबस में नहीं था इसलिए हमने पढ़ा नहीं इसको। चुंबक, ये तो पढ़ा है भैया, ट्वेल्थ का ही टॉपिक है। चुंबक में देखिए चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, बलों की रेखाएं, तटस्थ बिंदु, एक समान चुंबकीय क्षेत्र, चुंबक पर चुंबक की चुंबकीय गति, स्पर्श रेखा नियम, इसकी सीमा, विद्युत, ये भी पढ़ा है आपने, विद्युत विभव, विद्युत क्षेत्र, विभव के कारण उसकी तीव्रता, पूरा विद्युत टॉपिक है। इसके बाद ओम का नियम, ओम का नियम, प्रतिरोध, प्रतिरोध का समूहन, इलेक्ट्रोमोटिव, फ्रॉस और संवाद अंतर, पोटेंशियोमीटर, पूरा टॉपिक विद्युत से, विद्युत धारा, है ना, पूरा आप देख सकते हैं विद्युत का टॉपिक है। चलिए बढ़ेंगे आगे। ये पूरा आपका क्या थी, आपने देखा है फिजिक्स से आपके इतने सारे टॉपिक हैं इलेवंथ प्लस ट्वेल्थ मिला करके, ठीक है। तो ये टॉपिक आप लोग जो है ना अच्छी प्रकार से पढ़ें, एक एक चीज़ पर आप अध्ययन करें। पीएटी में आपको अच्छे नंबर लाना है तो, बाकी टाइम पास के लिए कर रहे हैं तो अपने हिसाब से देख सकते हैं। चलिए आगे केमिस्ट्री का और बता देता हूँ आपको, फिर बायो और मैथ्स।
देखिए केमिस्ट्री का भी आप सिलेबस देख लीजिए, केमिस्ट्री में क्या है। परमाणु संरचना इलेवंथ का टॉपिक है, और का परमाणु मॉडल, बोर बोर नियमों के अनुसार इलेक्ट्रॉन का वितरण, रेडियोधर्मिता, परमाणु विघटन, पूरा आपका ये परमाणु पर है। टोटल इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन जो भी है, रासायनिक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉनिक सही संयोजक, सह बॉन्ड के लक्षण, ये सभी हैं। इसके बाद आयनिक सिद्धांत है, देख लीजिए, एक मिनट रुकिए, है ना। इसके बाद उदासीनीकरण, जल का अकेला उत्पाद, पीएच, बफर, बफर समाधान निर्धारण, पीएच, पूरा आपका इलेवंथ का ये चल रहे हैं। आप लोगों ने पढ़ा नहीं तो मैं क्या करूँ। कोलाइड्स है चौथा टॉपिक, कोलाइड्स में आप देख सकते हैं कोलाइड में समाधान, सुरक्षा, कोलाइड्स मान, संख्या, मिट्टी कोलाइड्स, मिट्टी ह्यूमस। पांचवा मिट्टी मौजूद महत्वपूर्ण खनिजों का परिचय की रासायनिक संरचना, रासायनिक उर्वरक, एनपीके, उर्वरकों का निर्माण। ये उर्वरक वाला चैप्टर ना एक उर्वरक संबंधित है आपका इलेवंथ में मैंने पढ़ाया का उपयोग, सूक्ष्म पोषक तत्व, वॉल्यूमेट्रिक विश्लेषण, एसिड बेस और नमक के बराबर वजन निर्धारण, कार्बनिक रसायन विज्ञान का परिचय पूरा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ये तो ट्वेल्थ में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री था ना। सरल कार्बनिक का आणविक और संरचनात्मक सूत्र इलेवंथ में ही है। कार्बनिक का वर्गीकरण, नामकरण, समाप्तता, संतृप्त असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, मीथेन, एथिलीन, गोबर गैस, ये सब, ये देखो ये ट्वेल्थ के टॉपिक हैं कुछ, है ना, यही चीज़ें हैं सब। किण्वन देखिए ट्वेल्थ का टॉपिक है, ethyl alcohol, aliphatic, carboxylic acetic, ये सब ट्वेल्थ के आपने पढ़ा है। तेल वसा निष्कर्षण, तेल वसा आपकी बार चैप्टर अपने में था नहीं, जबकि ट्वेल्थ का ही टॉपिक है, जबकि ये उनका स्ट्रक्चर, साबुन, वनस्पति घी, पेंट में तेल का उपयोग, प्राथमिक जैव रसायन, ये भी ट्वेल्थ का है, carbohydrate, protein, lipid, vitamin, enzyme, ये सब पढ़ाया अपन ने ट्वेल्थ के। अब ट्वेल्थ के टॉपिक तो आपको ऐसा लग रहा होगा सर ये तो पढ़ रखे हैं हमने सब, कोई दिक्कत नहीं आएगा इनमें। अब दिक्कत आएगा इलेवंथ वाले टॉपिक्स में, तो उसके लिए हमको कोचिंग करना बहुत आवश्यक भी हो जाता है। और कोचिंग यदि आप लोग कर रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं कर रहे हैं तो भी अच्छी बात है, मैं तो ये कहूँगा। बाकी आप कैसे पढ़ रहे हैं आप देखिए, आप लोग सेल्फ स्टडी भी करेंगे बहुत सारी, इसलिए मैंने ये लेकर आया हूँ आपके लिए सिलेबस पूरा, ठीक है। और देखिए आगे, तो ये पूरा केमिस्ट्री के टॉपिक हैं बच्चों, ये पूरे आपके केमिस्ट्री के टॉपिक हैं। इसके बाद मैथ के और बायो के भी बता देता हूँ आपको टॉपिक। देखिए बायोलॉजी के भी आपके जो टॉपिक हैं उनके देखिए कौन कौन से टॉपिक रहने वाले हैं पीएटी में। पौधे की शारीरिक रचना पूरी स्टेप, आप सारे आप सोच रहे हो सर ये क्या है, ये पूरा देखिए जड़, तना, पत्ती, ये पूरा आपका इलेवंथ का टॉपिक है, ग्यारहवा टॉपिक, ग्यारहवा चैप्टर का पूरा पढ़ाया मैंने इलेवंथ वालों को ये। इसके बाद एग्रीकल्चर, बॉटनी, जूलॉजी, पौधों का वर्गीकरण, इलेवंथ के टॉपिक हैं सब। देखिए पौधों के वर्गीकरण की रूपरेखा, निम्नलिखित परिवारों का अध्ययन, जिसमें देखिए लेग्यूमिनेसी, कुकुरबिटेसी, इलेवंथ के हैं दोनों टॉपिक। सोलेनेसी, मालवेसी, क्रोसिफेरी, ग्रेमिनी हमने ट्वेल्थ में पढ़े हैं चारों को, है ना। इसके बाद पादप प्रजनन अनुवांशिकी, ये ट्वेल्थ के टॉपिक हैं। अनुवांशिकी की परिभाषा, पादप प्रजनन, पादप प्रजनन अनुवांशिकी की भूमिका, कोशिका, ये इलेवंथ का टॉपिक है पूरा, संरचना, कोशिका विभाजन और वंशानुक्रम सिद्धांत, स्वपरागण, ये बिल्कुल इलेवंथ का है स्वपरागण पूरा टोटल।
है ना। कुछ ट्वेल्थ का भी मिक्सचर है इसमें, इलेवंथ वो तो मिक्सचर ही रहने वाला है, मतलब एग्रीकल्चर का मतलब यही तो है, इलेवंथ प्लस ट्वेल्थ। अगर आपने ढंग से पढ़ा है तो पीईटी में प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको, और जिसने नहीं पढ़ा है, ऐसे ही टाइम पास के लिए पढ़ा है या बस पास होने के लिए पढ़ा है, तो उनको तो बहुत दिक्कत होगी भाई पीएटी में, सीधी सी बात है। पीएटी के लिए पूरा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा आपको, है ना। प्लांट फिजियोलॉजी देखिए, इसमें श्वसन हमने पढ़ा है, प्रकाश ट्वेल्थ में पढ़ा है, प्रकाश संश्लेषण, बाष्पोत्सर्जन पढ़ा है, पौधों की वृद्धि विकास, ये सब पढ़ा है हमने। देखिए और कुछ भी है, पशुवंश है, जानवरों का वर्गीकरण, कृषि के उपयोगी और हानिकारक कीट, रेशम कीट है जैसे मधुमक्खी है, लाख कीट है, दीमक है, ग्रास हॉपर है, ग्रास कैटरपिलर है, एनाटॉमी है, ये सब चीज़ें हमने कहाँ पढ़ी हैं, इलेवंथ और ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में है ये सब तो। वैसे अब इस इन चैप्टर से क्या ओटी आते हैं तो हम ओटी ओटी पढ़ लेते हैं, थ्योरी पढ़ते ही नहीं कभी। लेकिन पीएटी के लिए ना, पीएटी और ट्वेल्थ में बहुत अंतर हो जाता है कि ट्वेल्थ में हम पढ़ते हैं हमें परसेंटेज के हिसाब से, जबकि पीएटी में हमको एक एक चीज़ क्लियर करके पढ़ना होता है, क्योंकि उससे हमें कंपटीशन देना होता है। तो मैं तभी कहता हूँ बच्चों थोड़ा सा अच्छे से पढ़ा करें आप लोग, इलेवन ट्वेल्थ जब भी पढ़ें, परसेंट तो बनती रहेगी, परसेंट तो जो भी है। देखिए शरीर क्रिया विज्ञान, ये आपका ग्यारहवां चैप्टर था, ये बारहवीं में ही पाचन के समय ग्रास हॉपर, केंचुआ, तिलचट्टा, आंतरिक संरचना, श्वसन प्रजनन प्रणाली, ये सब है ना। चलिए तो आपने देखा ये, ये आपका बायोलॉजी का, मैथ्स का और बता देता हूँ जल्दी से। देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है। देखिए मैथ्स का जो गणित में देख लीजिए क्या क्या चीज़ें हमको पढ़नी होंगी ट्वेल्थ में। अंक गणित में जैसे परिभाषा है आपकी सूत्र पद खोजने के लिए, ये इलेवंथ का टॉपिक है अंक गणित पूरा, पदों का योग ज्ञात करने का सूत्र है अंक गणित, माध्य की परिभाषा, ये देखो ट्वेल्थ में है माध्य, तो मात्राओं बीच माध्य दी गई संख्या का सम्मिलित शेष मात्रा का पता लगाना है, ऐसे कोई तीन दिए गए हों, ज्यामितीय प्रगति, इलेवंथ के टॉपिक हैं ये दोनों, है ना। और इसके बाद हम देख सकते हैं आप लोग लघु गणक है, सामान्य लघु गुणक है, और ये आप लोग सांख्यिकी वाले टॉपिक हैं कुछ। देखो इसमें भी आपको कोस थीटा ये ट्रिग्नोमेट्री भी आपकी, देखो ट्रिग्नोमेट्री के कुछ क्वेश्चन जो आते हैं आपके इलेवंथ में भी दो चैप्टर हैं और ट्वेल्थ में एक चैप्टर है। क्षेत्रमिति का आपका कुछ है थोड़ा सा ट्वेल्थ में, सांख्य माध्य बहुलक माध्यिका ये सभी भी आ जाते हैं, मानक विचलन प्रसरण, है ना, ये सब, ये सब ट्वेल्थ के पांचवा टॉपिक पूरा ट्वेल्थ से रिलेटेड। तो बच्चों मैंने आपको पूरा सिलेबस, पूरी एक एक चीज़ और टॉपिक्स के अंदर की भी चीज़ें आपको क्लियर कर दें। टॉपिक तो जैसे ये होता है, टॉपिक बात करें ये इसके अंदर देखो मतलब जो भी चैप्टर है वो भी चीज़ें हैं। तो बच्चों पूरा सिलेबस मैंने आपको बताया, पूरा सिलेबस मैंने आपको बता दिया और उम्मीद करता हूँ सभी छात्रों ने यहाँ तक देखा होगा। तो मैं आपको जो बच्चा अगर पीडीएफ चाहता है तो पीडीएफ देखो हिंदी मीडियम की भी है और इंग्लिश मीडियम की है, सिलेबस की पीईटी की, है ना। पीईटी का पूरा पीडीएफ यदि चाहते हो आप लोग, जो मैंने बताया पूरा वैसे का वैसे आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। अब उसका थोड़ा सा पे करना पड़ेगा क्योंकि उसमें मेहनत लगी है मेरी, उस मेहनत का चार्ज तो मैं लेता हूँ, ये आपको पहले से ही पता है, है ना। तो उसका तो, तो आपको अब ये नहीं सौ दो सौ रुपये नहीं लूँगा, उसकी चिंता मत करो, बस कम लूँगा, वो आप लोग व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो मुझसे।
या आ, जो है मोबाइल नंबर आपको पता ही है, वहाँ पे आप लोग पूछ लेना कि सर कितने रुपये मिल जाएगा। तो बहत्तर चौबीस डबल जीरो छब्बीस अट्ठाईस, ठीक है ना, ये नंबर है व्हाट्सअप, इस पर आप लोग पूछ लेना कि सर कितने में मिलेगा पीडीएफ। वैसे मैंने जो रखा है ना हिंदी मीडियम के लिए पचास रुपये रखा है, पचास रुपये में आप लोग ले लेना, और लेना ज़रूर लेना, पचास रुपये कोई ज़्यादा नहीं है। अब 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 आप बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर पैसे लेने लग गए आप, तो देखो पैसों का तो ऐसा है कि जो मेहनत होती है ना उसका मैं लेता हूँ, मेहनत का, है ना। बाकी मैंने पीडीएफ दी बच्चों को इससे पहले आईएमपी क्वेश्चन की, तो उसका लिया मैंने सौ दो सौ तीन सौ रुपये जितना भी बना, या हज़ार दो हज़ार नहीं लेता मैं, ऐसे लेता हूँ फिफ्टी रुपये ले रहा हूँ, तो कमी है, है ना। थोड़ा मेरा भी भला चाहो यार थोड़ा सा यार, बच्चे कैसी बात करते हो। और इंग्लिश मीडियम का इसका फोर्टी रुपीज़ में है, इंग्लिश मीडियम का, इंग्लिश मीडियम का कोई छात्र तो वो ले सकता है, ठीक है। और दूसरी बात, पूरा आप, आप सोचेंगे सर हम तो कहीं ना कहीं से मिल जाएगा, ये है वो है, तो भैया कहीं से ढूंढ लें, मैं ऐसा कोई किसी को ज़बरदस्ती नहीं करता हूँ, है ना। जिसको लगे वो ले ले, नहीं लगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बच्चों। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट।